नमस्ते विद्यार्थियों, डॉक्टर कीर्ति की hindi ki duniya में आपका स्वागत है। आज मैं निबंध के लिए एक टॉपिक लेकर आई हूँ जिसका नाम है सादा जीवन उच्च विचार। आइए हम इस पर निबंध कैसे लिख सकते हैं उसको देखते हैं। इस उक्ति पर पल्लवन लिखिए। ये हमको यहाँ पर जो है प्रश्न दिया हुआ है कि सादा जीवन उच्च विचार, यह जो उक्ति है अर्थात ये सुवचन जो है इसके ऊपर पल्लवन लिखिए, यानी इसको विस्तारित कीजिए, बड़ा कीजिए, है ना। अब हम देखते हैं कि ये निबंध के रूप में भी आता है, ये पल्लवन के रूप में भी आ रहा है और ये आपको स्वमत के रूप में भी आ सकता है। तो हम देख लेते हैं। सादा जीवन का अर्थ है कि मनुष्य हर प्रकार की स्थिति में अपने आप को संतुष्ट बनाए रखे। ऐसे लोग जो हर परिस्थिति का सामना करना जानते हैं और अनावश्यक सुख सुविधाओं को, अनावश्यक यानी जो ज़रूरत नहीं है जिसकी, है ना, अनावश्यक सुख सुविधाओं को अपने जीवन में महत्व नहीं देते, वे सीमित साधनों में भी खुश रहते हैं। मतलब सादे जीवन का अर्थ है कि आप कम से कम साधनों में अपने जीवन को खुशी-खुशी व्यतीत करें, खुशी-खुशी जिए, है ना। वे केवल जीवन उपयोगी वस्तुओं को ही अपने जीवन का आधार बनाते हैं, यानी जो हमें जीने के लिए आवश्यक है उन्हीं वस्तुओं को अगर हम जीवन का आधार बनाएं तो उसे हम सादा जीवन कहते हैं। ईमानदारी, सरलता और सादापन इनके जीवन का अभिन्न अंग होता है। यानी जो सादा जीवन उच्च विचार वाले लोग जो होते हैं उनका जीवन बड़ा सरल होता है, आ, सादापन होता है उनकी बातों में, उनके रहन सहन में, उनके जीवन जीने के तरीके में, और यही तो उनके जीवन का जो है ऐसा अंग होता है जो जिसे हम अभिन्न अंग कह सकते हैं, जिसको हम अलग नहीं कर सकते, है ना। ये विलासिता की वस्तुओं के प्रति आकर्षित नहीं होते, यानी ऐशो आराम सुख सुविधाओं के प्रति ये बिल्कुल भी अट्रैक्ट नहीं होते। ऐसे कई महापुरुष जैसे स्वामी विवेकानंद, गौतम बुद्ध आदि हमारे देश में हुए, जिनके उच्च उच्च विचारों ने हमें और हमारे देश को उन्नत और प्रगत किया। इन सभी का जीवन जरूर सादा था, पर इनके विचार बहुत उच्च थे। यानी हम जब यहाँ पे सादा जीवन उच्च विचार की बात कर रहे हैं तो हम देख रहे हैं स्वामी विवेकानंद जी भगवा कपड़े पहनते थे, गौतम बुद्ध जिन्होंने दुनिया का संसार का त्याग कर दिया था, और इन लोगों ने जो है दुनिया में इतना नाम कमाया कि आज तक हम इनके विचारों से प्रभावित है। तो इसी को तो सादा जीवन बोलते हैं और उच्च विचार। अगर उच्च जीवन जिया जाए और विचार सादे हो तो ऐसे व्यक्ति को कोई नहीं पहचानता और उसका जीवन कभी भी उतना सुखी नहीं होता जितना सादे जीवन और उच्च विचारों वालों का होता है। तो विद्यार्थियों, यहाँ पर मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि मिल बांट कर पढ़ने से ज्ञान बढ़ता है, कभी भी कम नहीं होता। इस बात को याद रखिए। मेरे अक्षरों पर मत जाइए, अक्षर समझ में नहीं आ रहे तो मैं जो बोल रही हूँ, पढ़ रही हूँ उसे देखिए, क्योंकि उससे आपको पूरा जो निबंध है वो अच्छे से समझ में आ जाएगा।
आइए आगे देखते हैं। परंतु संसार में अधिकांश लोग पैसा, धन संपत्ति आदि के पीछे भागकर अपने जीवन को अशांत और कलहकारी बना लेते हैं। यानी हम देखते हैं कि आज के जीवन में लोग पैसा कमाते हैं, धन कमाते हैं, संपत्ति उनके पास बहुत होती है, लेकिन उसके बाद भी उनका जीवन जो है शांतिपूर्ण नहीं होता। उनको जीवन में कभी भी शांति नसीब नहीं होती है। हमेशा उनको कुछ ना कुछ टेंशन बना रहता है, हमेशा कुछ ना कुछ उनके पीछे लगा रहता है। तो वो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये लोग पैसे के पीछे, धन के पीछे भागकर अपने जीवन को जो है अशांत बना लेते हैं, कलहकारी यानी लड़ाई झगड़ों से भरे हुए बना लेते हैं। धन दौलत उन्हें शांति नहीं दे पाती। हम देखते हैं, हमको देखकर अच्छा लगता है कि किसी के पास में बहुत धन दौलत है, हमको भी उसके जैसा होना चाहिए, लेकिन हम ये नहीं देख पाते कि उस व्यक्ति के दिल दिमाग को शांति ही नहीं है, वो एक अच्छी नींद सो नहीं पा रहा है, है ना। तो जीवन का सच्चा आनंद ये धन दौलत जो है वो उसे नहीं दे पाती है। सच्चा आनंद तो सादगी के साथ उच्च विचारों को सहेजने में ही है, यह हम सब भूल जाते हैं। यानी सही आनंद को प्राप्त करना है तो आपको अपने जीवन को एकदम सादे तरीके से, सिंपल तरीके से जीना चाहिए और अपने विचारों को उच्च बनाए रखना चाहिए, तभी हम अपने जीवन में उच्चांकों को गांठ सकेंगे, अर्थात ऊंचे ऊंचाइयों को छू सकेंगे। तो इस प्रकार सादा जीवन उच्च विचार, यह जो पल्लवन है अर्थात निबंध लेखन भी आप कह सकते हैं, ये आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर से बताइएगा और मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ में धन्यवाद, नमस्ते।